हलो इस्टूड आप सभी का स्वागत है वाई एरस क्लास में इस्टूड आज की सीडों में हम हिंदी का पेपर बताने वाला हूँ जैसे कि आप लोग का कच्छा दर्स का जो है 18 फर्विली 2020 से एक्जाम सुरू होने वाला है पहला पेपर जो होगा वो हिंदी का होगा तो यहां पर मैं आप लोग को एक अच्छा एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिससे कि आप लोगों का टाइम जो है बच जाएगा और आप उसे अच्छे से याद कर सकेंगे देखिए जो एक प्रश्ण है जो कि हंडिड़ परशन आता ही आता है एक्जाम जैसे कि यहां पर पूछा गया है का नमर में कि हासरस अथवा करूरस की परिभासा लिखिए और उसका उधारण भी दीजिए और पूछा गया है रूपक अथवा उपमा अलंकार की परिभासा और उसका उधारण लिखिए और तीसरा पूछा गया है गानमर में कि रोला अथवा सोटा चंद का लच्छड लिख कर उसका उधारण दीजिए दो दो नंबर का है यहां पर आपको क्या बताने वाला हूं यह कि देखिए पूछा जाता है क्या पूछा जाता है कि हासरस अत्वा करूरस मतलब या तो आप हासरस की परिभासा लिखें या तो करूरस की परिभासा मतलब दो जाता है, दोनों में से केवल एक का ही लिखना रहता है, तो मैं यहाँ पर आज यह बताने वाला हूँ, देखिए आप लोग दो मत याद करिए, एक्जाम में आप से दोनों पुछा जाता है, आप लोग दो मत याद करिए, केवल एक ही याद करिए, एक ही याद करेंगे आप का टाइम बचेगा आप जो टाइम बचेगा आप दूसरे बिसे का प्रशन याद कर सकते हैं अगर आप हासरस याद कर रहे हैं तो हासरस मत याद करिए जिससे क्या होगा आपको टाइम बचेगा आपको जो है आपके दिमाग पर भोज नहीं रहेगा तो यह बताने का हमारा यह मकसद है जिससे कि आपका कम समय में ज्यादा नंबर पास लिखेंगे तब भी आपको दो नंबर मिलेगा यानि यानि हासरस का पूछा जाएगा और करूरस दोनों में से एक लिखने रहेगा इसका जो हासरस लिखेंगे दो नंबर मिलेगा तो इसका भी दो नंबर मिलेग इसी तरह से दूसरा जो पुछा गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं रूपक अथवा उपमा अलंकार की परिवासा और उसका उधार दीजी तो रूपक और उपमा पुछा गया है दूसरा पुछा गया है कि रूपक पूछा गया है पहला अब पूछा गया है उपमा तो यह रूपक और उपमा इन दोनों में से केवल आपको एक याद करो आप लोग एक ही याद करो दोनों याद करेंगे दोनों ही पूछा जाएगा आपको लिखना कौन सा है, एक ही लिखना है, तो कौन सा भी जो आपको अच्छा लगे, आप लोग वही याद करें, एक याद करिए बस, यह तो आप अगर उपक याद करें, तो उपमा मत याद करिए, अगर उपमा याद करें, तो उपमा मत याद करिए, एक ही याद करिए, नंबर आपको मिलना है केवल दो ही इसी तरह से आब आप अजाते हैं तिसरे प्रण तीसरे में दिया गया है कि डौस असोड़फा चुछा लंच dog1 की कि आ गया है तिसरे पुचा ईया कि डूला चो यह त्यु现在 का और अनसे केवल आपको एक याद के आप लोग एक याद करिए जिससे क्या होगा आप लोगा समय बचेगा जो समय बचेगा आप लोग दूसरे विशे का प्रश्ण याद कर सकते हैं तो हमारे कहने के मतलब यह है कि आप लोग जो तीनो यह जो तीनो प्रश्ण है हासरास करोरस में किवल एक याद करिए रूपक और उपमा में केवल एक याद करिए रोला और सोठा में केवल एक याद करिए अगर आप एक एक याद करेंगे तो जो है आपका ये जो टाइम है टाइम बच जाएगा मतलब मालने की हासरा से याद कर लिए करोड़ा से रूपक याद कर लिए और रोला याद कर लिए तो आपको यह टाइम जो है करोड़ा से जो याद करेंगे उसका टाइम बच जाएगा उपमा जो याद करते उसका टाइम बच जाता बच जाएगा आपको नंबर क्या मिलना है छे नंबर आपको मिलेगा ही मिलेगा तो यह बताने का हमारा मक्सद था झाल झाल